नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विवेक पांडे। बहुत बहुत स्वागत है Adda247 Regulatory Body and SO YouTube channel पे। दोस्तों हम बात कर रहे हैं SEBI Grade A के IT officer के बारे में। आपको ये पता है इसका शॉर्ट नोटिस कुछ दिन पहले आ गया, फुल नोटिस है वो मेरा नेक्स्ट मंथ आने वाला है थर्टीन ऑफ अप्रैल को, और फिर मई में इसका एग्जाम होने वाला है। यानी ये पूरा टेन्योर आप तक हम आप तक डिस्कस कर चुके हैं। अब ये पॉइंट आता है, अगर हम SEBI Grade A को अप्लाई कर रहे हैं, अगर मैं अप्लाई करना चाहता हूँ, मुझे प्रिपरेशन करना है, तो एक बेहतरीन प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, तो उसी के बारे में आज की वीडियो में चर्चा करने वाले हैं about the preparation strategy of SEBI Grade A IT officer के बारे में। तो सबसे पहले दो तीन चीज़ें हैं जो आपको पता होना चाहिए। ऑलरेडी हम लोगों ने पहले भी बता रखा है, उसके बारे में एक बार शॉर्ट नोटिस आपको दे देते हैं कि प्यारे बच्चों आपको ये पता है कि SEBI Grade A में इतनी सारी वैकेंसी, IT में जो स्पेसिफिक 24 वैकेंसी अनाउंस्ड हुई है, IT में 24 वैकेंसी अनाउंस्ड हुई, ये आपको पता है। अगर इस एग्जाम को क्रैक आउट करना है तो हमें तीन फेजेस से गुजरना पड़ेगा। फेज वन है, फेज टू है, एंड then हमारा इंटरव्यू है। ये तीन फेज से हमारा गुजरना पड़ेगा। क्वालिफिकेशन ये है, ऑलरेडी हम बता चुके हैं इसके बारे में, तो इसमें ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। एज लिमिट क्या है, प्रोविजंस क्या है, पे स्केल क्या है, ये ऑलरेडी हम पहले भी बता चुके हैं, बस एक रिवीजन के फॉर्म में कि ये आपका पे स्केल है। जब आप IBPS sorry SEBI grade A जब हम बात करते हैं आ, इसके बारे में, SEBI grade A IT officer के बारे में, ये आपका एग्जाम पैटर्न है। आप देख पा रहे हो कि आप पूरा अगर प्रोसेस को पढ़ पा रहे हैं, तीन फेजेस में मेरा फर्स्ट फेज जिसको हम लोग फेज वन कह रहे हैं वो आपका एक स्क्रीनिंग फेज है, फेज टू है आपका मेंस फेज है, थर्ड फेज है वो आपका इंटरव्यू है। फेज वन क्या है, वो आपका क्वालिफाइंग है, ठीक है। फेज टू में भी है कुछ कुछ सेक्शन क्वालिफाइंग होगा, यानी कि आप अगर इस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप ये माइंड में ना रखें कि स्पेसिफिक मुझे इतना मतलब कह सकते हैं कि नहीं मुझे सौ में अस्सी करना है, नब्बे करना है, ऑल that नहीं। आप स्पेसिफिक स्टेप बाय स्टेप काम कर रहे होंगे। पहले आपको फेज़ वन के बारे में सोचना पड़ेगा, फिर फेज़ टू के बारे में सोचना पड़ेगा, फिर आपको इंटरव्यू, और आपको इसके लिए समय भी देगा एग्जाम कि फेज़ वन में आप इतना सोच लो, फिर फेज़ टू के लिए इतना सोच लो, फेज़ थ्री में इतना सोच लो। तो अगर आप इस एग्जाम को टुकड़ों में अगर समझ रहे होंगे तो ज़्यादा आपके लिए सहूलियत होगी, ज़्यादा आपके लिए आसान होगा। अगर मैं बात करता हूं फेज़ वन के बारे में, फेज़ वन के बारे में क्या है, दो पेपर में मेरा एग्जाम है, paper one and paper two. Paper one में है क्या, हमारा जनरल एबिलिटी है, जनरल अवेयरनेस है, इंग्लिश लैंग्वेज है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड है, टेस्ट ऑफ रीजनिंग। यानी अगर मैं बात करता हूं वो बच्चे जो जनरली बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं वो इन सारे चैप्टर से अवगत हैं, यानी कुछ नया नहीं है। हाँ, डिफिकल्टी ऑफ लेवल हाई होता है। आ, मैं आपको बता देता हूं कि ये सारे सब्जेक्ट बैंक के जो अदर एग्जाम होते हैं, जैसे IBPS के एग्जाम हो गए, SBI के एग्जाम हो गए, तो SBI PO का जो लेवल होता है उसी लेवल का आपको यहाँ पे इंग्लिश, क्वांट और रीजनिंग आपको देखने को मिलेगा।
तो आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा फाइट करना है। क्यों? इसके पीछे की कहानी मैं बता देता हूँ। क्योंकि ये जो सेगमेंट है आपका 100 नंबर का पेपर है एक आवर्स के लिए, ये आपका क्वालिफाइंग है और पेपर टू जो है वो आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड। थोड़ा सा इसको दो तीन तरीके से मैं तोड़ रहा हूँ, पहले इसको आप देख सकते हैं। पेपर वन जो आपका क्या है, पेपर वन में आपके कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे हैं, तो आपको यहाँ पे आपको इंग्लिश लैंग्वेज हो गया, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, टेस्ट ऑफ रीजनिंग है, 100 नंबर का है और 30% आपका वेटेज है, 30% ही वेटेज, यानी कि 100 में मुझे 30 नंबर लाना है और किसी स्पेसिफिक सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। कहने का मतलब है कि ऐसा नहीं कि रीजनिंग में मुझे इतना नंबर लाना ही है, मुझे क्वांट में इतना नंबर लाना ही, मुझे जीए में इतना नंबर लाना ही। तो आपको क्या करना है, ये पूरे 100 में से आपको 30% का कट ऑफ है वो क्लियर करना है। तो कट ऑफ ये तो है मिनिमम, फर्स्ट फेज तो ऐसे कट ऑफ पे ही आपका काम चल जाएगा, फेज टू में थोड़ा सा फाइट हमारा रहेगा, लेकिन फेज वन में आपको बस कट ऑफ ही क्लियर करना है। तो मेरा यहाँ पे कंसर्न ये रहेगा कि अभी तक आपको आ, हमारे चैनल्स में आपको बाकी सबकी क्लासेस प्रोवाइड की, क्वांट में क्या सिलेबस है, रीजनिंग में क्या सिलेबस है और आपके जीए में क्या सिलेबस है, ये आपको बता दिया जा चुका है अभी तक और हमारे क्लासेस में भी आपको बताया जा चुका है। तो अब आपको ये पिक आउट करना है। मेरा जो यहाँ पे कंसर्न ये रहेगा कि आप देखो कि क्वांट का कौन सा सेगमेंट है, ठीक है। आप अगर 10 चैप्टर है, 10 पे आपको नहीं काम करना पड़ रहा है, यानी 10 पे आप नहीं जाना चाह रहे हो, sir we have a lack of time, क्योंकि मैं आपको पहले स्पष्ट बता देता हूं कि ये वैकेंसी वो बच्चे ज़्यादा सीरियस ले रहे होंगे जो आईटी से रिलेटेड किसी फॉर्म में काम कर रहे हैं, फ्रेशर है वो थोड़ा सा कम इसको समझ रहे हो क्योंकि उनको रीजनिंग के बारे में नहीं पता, उसको क्वांट के बारे में। तो कहने का मतलब है कि जो इस फील्ड से एसोसिएट है, ऑलरेडी एसोसिएट है, जो कहीं ना थोड़ा बहुत उनको आइडिया है काम करने का, वो इस वैकेंसी का इंपॉर्टेंट समझ पा रहे होंगे, ठीक है। मैं आपको बताता हूं, तो आपको अगर दिमाग में है कि नहीं सर मुझे इस एग्जाम को ही क्रैकिंग कर, कर क्रैक करना है, तो आप इसको एज अ क्वालिफाइंग ही लो। आपको मैं ये नहीं कहूंगा कि क्वांट में आप एक्सपर्ट बन जाओ, आप रीजनिंग में एक्सपर्ट बन जाओ, आप इतना करो कि आप उस पर क्वालिफाई कर जाओ। करोगे कैसे? तो आप कुछ चैप्टर जो आपको फैकल्टी मेंबर गाइड कर रहे होंगे कि आप इस चैप्टर से ये कर लो, इस चैप्टर से ये कर लो और इस चैप्टर से ये कर लो, इस चीज़ों को करके, और most of the important factor आप मॉक पेपर लगाओ। आप अगर सिलेबस पढ़ते हो और थोड़ा थोड़ा मॉक पेपर लगाते हो, अगर आप फेज वन से पहले अगर 10 से 15 मॉक टेस्ट की आपके पास प्रैक्टिस है और सिर्फ मॉक पेपर नहीं देना, उसको एनालिसिस भी करना, अगर इस तरह से आप लेके चीजें चल रहे हो तो बहुत ईजिली तरीके से आप पेपर वन को क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। हाँ, लेकिन ये सोच के जाना कि सर मैं कर लूंगा एग्जाम में, तो आप क्वालिफाई भी नहीं करोगे क्योंकि उतने हल्के सवाल नहीं होते हैं, ठीक है। रीजनिंग ईजी है, ये मैथ मेरे को आता है, टेस्ट, तो इस लाइटली वे में अगर एग्जाम में जाओगे तो आप फंस जाओगे, ठीक है। आपको प्रॉपर पढ़ना पड़ेगा, आपको हाँ कुछ चीज़ों को स्किप आउट कर सकते हो क्योंकि ये क्वालिफाइंग पे काम कर रहा है, ठीक है। तो आप पढ़ो सारे चैप्टर्स को, आपको जो लग रहा है कि ठीक है, क्योंकि इसमें भी कुछ जैसे क्वांटिटी एप्टीट्यूड के बारे में बात करता हूँ तो यहाँ डीआई से कुछ सवाल बन जाते हैं, टेस्ट ऑफ रीजनिंग में पजल से कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं, जीए में भी कुछ फाइनेंशियल अवेयरनेस से क्वेश्चन ज़्यादा बन जाते हैं, तो वो आपको आपके फैकल्टी मेंबर गाइड कर रहे हैं कि लो बेटा इसमें ये पढ़ो, इसमें ये पढ़ो, इसमें ये पढ़ो और काम करो इस पर, ये आपको करना पड़ेगा, वो वहाँ पे हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। तो कहने का मतलब है इसको आप लोग लाइटली नहीं लेना है, आपको जो जो चैप्टर पे बोला जा रहा है आप काम करोगे, और मोस्ट इंपॉर्टेंट सेगमेंट कि आप उस पर वर्क करोगे, प्रैक्टिस करोगे। जब आप प्रैक्टिस कर रहे होगे इन सारी चीज़ों पे, जब आपका प्रैक्टिस का सेगमेंट ये चल रहा होगा तो आपको खुद ब खुद लगेगा कि हम कितना स्कोर कर पा रहे हैं एंड ऑल that, ये सारी चीज़ें आपको खुद ब खुद समझ में वहां पे आपको आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हो गया यहाँ पे, एक सेकेंड, ठीक है। चलिए, तो वो वाला पार्ट हो गया यहाँ पे। ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि कैसे कैसे ये हो रहा होगा। तो ये इस तरह निकला। अब आते हैं फेज टू में। जब पेपर टू में आप आते हैं तो आपका आईटी के लिए क्या होता है, अगर जैसे यहाँ पे लिखा गया, आपको आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड से 100 प्रश्न होंगे और 40 मिनट का समय दिया, 40% का वेटेज आपको दिया रहेगा। यानी कि जब आप वहां पे आके खड़े होंगे, यानी कि ये वाला पेपर, ये आपका है फेज वन का, यानी कि पेपर वन आपको समझ में आ गया, रीजनिंग, क्वांट, इंग्लिश और जीए पे काम करके निकल जाओगा। जब पेपर टू में, पेपर टू में आपका क्या क्या वेटेज पे काम करो, आ, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो कि बेसिकली आपका डेटाबेस का है जो आपको 10 नंबर का वेटेज रख रहा है, एसक्यूएल क्वेरीज है ये आपको 10 नंबर का वेटेज रख रहा है, प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट है ये आपका 30 नंबर का वेटेज रहा है। वन बाय वन धीरे धीरे करके जावा है, सी, सी प्लस प्लस, हर चीज़ से क्वेश्चंस रहेगा यहाँ पे और अच्छे लेवल का क्वेश्चन रहेगा। जैसे कि प्रॉब्लम ओरिएंटेड क्वेश्चन उसको बोल सकते हैं कि ये प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, ठीक है। तो आइडियाज पे आपके कोडिंग लॉजिक को चेक करने वाले प्रश्न रहते हैं इसमें। लॉजिक जो आपका चेक किया है कि बच्चे को ये समझ पे आ रहा है, सिंटैक्स तो पता है कि इसका क्या होता है, इस काम के लिए कौन सा लॉजिक लग सकता है, इस तरह के सवाल यहाँ पे आपके बन रहे होंगे। तो ये तीन पार्ट हो गया। फिर डीआई का, डेटा एनालिटिकल का पार्ट हो गया, algorithm and for problem solving हो गया, नेटवर्क कॉन्सेप्ट हो गया, और फिर हमारा इंफॉर्मेशन साइबर सिक्योरिटी हो गया, डेटा वेयर हाउस और सेल्फ प्रोग्रामिंग यहाँ पे मेरा हो गया। तो मेरे प्यारे बच्चों, अब इन सारे चीज़ों में आपको मैं यही कह रहा हूँ कि आप देखो कि अगर आपको ऐसा लग रहा है यहाँ पे कि सर मैं ना आ, मेरा आ, एक सेकंड का एग्जाम्पल, सर मेरे को ना एल्गोरिदम के बारे में उतनी आइडिया नहीं है, आ, सर मैंने पाइथन नहीं पढ़ा, मैंने जावा सी सी प्लस पढ़ा, तो ठीक है कोई बात नहीं। अगर आपका कोई वीकर सेक्शन है तो आप उसको मूव ऑन भी कर सकते हो थोड़ा सा के लिए। क्यों, इसके पीछे भी कहानी, क्योंकि ये भी हमारा क्वालिफाइंग ही है, ठीक है। आपको इन सारे में से उठा के चालीस प्रतिशत नंबर लाना है, ठीक है। तो डेटा स्ट्रक्चर का क्वेश्चन उठा लो आप, स्क्वेरी का क्वेश्चन उठा लो, प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन उठाओ। तो इतने से मैं कहूंगा कि एक से लेकर सौ तक जब हम देख रहे होंगे वहां पे, तो अब वहां पे क्या है कि मुझे जरूरी नहीं कि सारे क्वेश्चन बनाने हैं, लेकिन क्वेश्चन वहां पे मेरे को सॉल्व करने पड़ेंगे। तो आप इस तरह से काम करो कि ये नॉर्मल से भी तो ऑलरेडी हाईली एग्जाम होता है, थोड़ा सा स्टैंडर्ड एग्जाम है, लेकिन और भी जितने एसओ के जितने भी सारे बच्चों को मैं गाइड कर देता हूं कि जो आप आईटी ऑफिसर की तैयारी कर रहे हो तो आईटी ऑफिसर ऐसा नहीं बोलता है कि मुझे सौ में सौ ला के दो, कट ऑफ तीन नंबर चार नंबर, क्योंकि स्टैंडर्ड ही क्वेश्चंस का ऐसा होता है। तो यहां पे बेस्ट ये होता है कि यार दस चैप्टर है ना मेरे पास, तो दस चैप्टर में कम से कम पांच से सात चैप्टर मेरा अपना होना चाहिए। अगर मतलब इस लेवल की प्रिपरेशन आपका पांच से सात चैप्टर होना चाहिए कि यार कुछ भी आ जाना मैं इसको खेल लूंगा, मैं इसको खेल लूंगा, पांच से सात चैप्टर ऐसा होगा। आप इसमें से भी अगर मैं बात करता हूं तो आप एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, इन चार पांच चैप्टर को उठा सकते हो कि नहीं, इससे मैं खेल लूंगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं सॉल्व कर लूंगा क्वेश्चन को। तो पांच सात चैप्टर उठाओ अच्छे वाले और आप उस पर काम करो, ज्यादा काम करो। और क्या बन सकता है क्वेश्चन, एसक्यूएल क्वेरी के इतना प्रैक्टिस कर डालो, क्वेरी लिखने मतलब ये जैसे बोल रहा है ना कि मेरे को एसक्यूएल क्वेरी से क्वेश्चन है, तो क्या हो सकता है, ट्रंकेट का यूज करना, डिलीट का यूज, तो सिंटैक्स पे काम करो ना मेरे भाई, सिंटैक्स पे काम करो, क्वेरी लिखना सीखो, लिखना, क्योंकि आगे फेज टू में कोडिंग करना पड़ेगा। आप सिर्फ याद करके काम नहीं कर पाओगे, आपको थोड़ा यूज करना पड़ेगा, प्रैक्टिकली थोड़ा यूज करना पड़ेगा, क्वेरी लिखना पड़ेगा। कोई भी पैकेज पे लिख लो, doesn't matter, SQL server, Oracle, whatever you have, किसी में भी एक फॉर्मल प्रैक्टिस कर लो, आपको चीज़ें धीरे धीरे ग्रैप हो जाएगी। तो मेरा कहना पड़ेगा कि आप यहाँ से पाँच सात उठाओ और उस पर थोड़ा सा समय दो, और जो जो टॉपिक लिखा है पहले उसी को फोकस करो, इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें छुप छुपी हुई है। तो इन सारे मेजर चैप्टर को उठाओ और उस पर थोड़ा सा समय खर्च करना स्टार्ट कर दोगे। आप इन चीज़ों को जैसे लेके आगे बढ़ रहे होगे तो आप देखना यहाँ पे कि आपको लगेगा कि नहीं यार, एग्जाम में एक से दस, मैं एग्जांपल देता हूं, एक से दस क्वेश्चन तक आपको सारे क्वेश्चन को देखने पड़ेंगे और वहां से टॉप फाइव से सिक्स क्वेश्चन को पिक करना पड़ेगा, ठीक है। ये सच्चाई है, ये सच्चाई है, मैं ये कभी नहीं कहूंगा कि यार इसको भी कर लो, नहीं, हम मेरा मैं, मैं जिस चीज़ पे काम करना पसंद करता हूं कि ये मेरा प्रोजेक्ट है, ये एग्जाम है, इस एग्जाम को कैसे क्रैक किया जा सकता है। हर एग्जाम का रिक्वायरमेंट अलग अलग होता है। आप जब आरआरबी, जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, RRB clerk, RRB clerk cut off पे खेलता है, सौ में नब्बे नंबर नंबर आता है, तो वहां पे मैं एक नंबर को मैं मिस करने के लिए नहीं बोलूंगा, लेकिन इस एग्जाम में मैं कहूंगा कि कोई बात नहीं, आप टॉप फिफ्टी को उठाओ, टॉप सिक्सटी को उठाओ, टॉप सेवेंटी को उठाओ और उस पर काम करना स्टार्ट कर दो। मतलब इस तरह से काम मेरा होगा वहां पे कि यार कुछ भी हो जाए मैं इसको सॉल्व करूंगा। ये वाली प्रैक्टिस आपको चाहिए। लेवल आपको आईटी ऑफिसर का होगा, थोड़ा सा गेट लेवल का भी क्वेश्चन ये टच करता है, थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन आता है, इंफॉर्मेशन और लॉजिक दोनों का कॉम्बिनेशन टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह आप प्रैक्टिस कीजिए और आपको ये चीज़ों में तो सिंपल सा बात है, आप पहले पार्ट वन पार्ट टू करके ले चलो। तो जैसे आपका फेज वन क्लियर होगा, फेज वन में आपको मैंने क्या बोला कि आपका पेपर वन के लिए आप आपको फैकल्टी मेंबर गाइड कर रहे होंगे, आप ज़्यादा प्रैक्टिस पे फोकस कर रहे होंगे, पहला ये चार हो गया, पहला इन चीज़ों पे हो रहा होगा आपका पहला पॉइंट, ठीक है। उसके बाद आपका पेपर टू के लिए आप एक साथ प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना, ठीक है। उसको प्रैक्टिस से करो, इसका नोट्स बनाना स्टार्ट करना। आपको डेटाबेस का कॉन्सेप्ट उठाइए, बी प्लस बी ट्री क्या होता है, ट्रांजैक्शन कंकरेंसी कंट्रोल सिस्टम क्या होता है, ई आर मॉडल क्या होता है, इस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिएगा अभी से, ठीक है। नोट्स बनाइए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, नोट्स बनाना स्टार्ट कर दीजिएगा अभी से, ठीक है। आ, मैं बोल रहा हूँ ना, समय ऐसा है कि आप सब नहीं कर पाओगे, आपको थोड़ा सा समय ऐसा मिल रहा है, दो महीने का समय बहुत बड़ा सिलेबस होता है, तो आप टॉप पाँच छः उठा लो ना, उस पर काम कर दो, क्या दिक्कत है, ठीक है। अब आते हैं फेज टू में। फेज टू में तो चलो इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव है, तो डिस्क्रिप्टिव की तैयारी एक अलग तरीके से ही होती है, आपको इसमें लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
आ, ये थोड़ा सा डिले करके भी करो, पहले फैकल्टी मेंबर से यहाँ पे इनपुट ले लेना कि how to write a best descriptive. ये हमारे इंग्लिश फैकल्टी मेंबर आपको गाइड कर देंगे कि कैसे डिस्क्रिप्टिव लिखा जाता है। इसके लिए मैं स्पेशलिस्ट नहीं हूँ तो मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, इसी चैनल पे हमारे फैकल्टी मेंबर बता रहे होंगे। तो पहले इस पर आप बात, दूसरा बात है फेज़ टू। फेज़ टू क्या है, आपका कोडिंग वाला पार्ट है। और कोडिंग में भी अगर मैं थोड़ा सा आता हूँ यहाँ पे, फेज टू आपका क्या है, कोडिंग वाला पार्ट है, जिसमें कोडिंग टेस्ट होगा C, C plus plus, Java, just like a technical round. जैसा हमारा टेक्निकल राउंड होता है ना, कभी IT form के लिए हम लोग इंटरव्यू दे रहे होते हैं, तो उसी तरह का ये टेस्ट आपका होगा, ठीक है। सिस्टम में आपको कोड आउटपुट बताना है, वहाँ पे कोड लिखना है, जैसा भी टेक्निकल राउंड आप देते हैं, आपको आइडिया है इसके बारे में। तो जो बच्चे ऑलरेडी IT में काम कर रहे हैं और उनकी ये जिज्ञासा है कि मैं IT form में जाऊं, और तो आपके लिए बहुत अच्छा। सैलरी स्केल के बारे में कहना नहीं है, SEBI है भाई, अपने आप में ये मतलब बड़ी बात है। आप कह दो जो यूपीएससी वाले जो बच्चे होते हैं ना, यूपीएससी जो नहीं आते वो यहाँ पे आना पसंद करते हैं, ठीक है, क्योंकि और बाकी सब में कहीं जाएंगे पीओ क्लर्क तो उनको जचता नहीं है, तो उनके लिए बहुत अच्छा जॉब। तो अगर आपको थोड़ी बहुत कोडिंग की समझ है तो आप आराम से कूद जाओ यहाँ पे, ठीक है। आपको थोड़ा बहुत अगर ये आइडिया है कि नहीं कोड ऐसा लिखा आता है, तो कूद जाओ यहाँ पे। जब कूद जाओगे तब आप इसमें काम कर पाओगे। ऊपर ऊपर से मत देखो, पहले आओ नदी में डूबो कि कैसा होता है IT officer का एग्जाम, आप वहाँ पे देखो कैसे कैसे चीज़ें हो रही होती। एक बेबी स्टेप ले, बेबी स्टेप लेके काम करो। आप देखो वन डे वन प्लानिंग पे काम करना होगा आपको। जैसे जैसे हम लोग बताते जाएंगे, जैसे मैंने बोला ना हर चीज़ का हम लोग एक्सपर्ट है, डिस्क्रिप्टिव के लिए फैकल्टी मेंबर गाइड कर रहे होंगे कैसे ये करना है एंड ऑल that, सारी चीज़ें होगी। तो कहने का मतलब है आप पहले स्टार्ट करो, डूबो और काम करना स्टार्ट करो। हर चीज़ की स्ट्रेटजी अलग अलग होगी, हर एग्जाम की स्ट्रेटजी अलग अलग होगी, लेकिन पहले आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। तो चीज़ों को समअप कर देता हूँ कि आपका जो पेपर वन होगा, यानी फेज़ वन है, पेपर वन पेपर टू दोनों आपका क्वालिफाइंग है। यहाँ थोड़ा सा आपका कट ऑफ ये ज़्यादा ही जाएगा, ठीक है, ये इसका भी कट ऑफ परसेंटेज ही है, इतना तो लाना ही है, लेकिन जब हम फाइनल सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं तो ये थोड़ा सा आगे भी बढ़ता है मेरा, ठीक है। आ, ठीक है, तो ये वाला आ, सिर्फ इंटर्नशिप ही है क्या? बिल्कुल you can, इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। मैं अब बोलता हूं उन बच्चों के लिए आसान होता है जो कोडिंग से थोड़ा फ्रेंडली है, जिन्होंने प्रोजेक्ट करा है, कुछ कोई काम वाम किया, उनके लिए थोड़ा सा ये आसान हो जाता है। आ, क्योंकि अगर हम सिर्फ किताबों में कोडिंग पढ़ के जाएंगे तो हम नहीं कोड कर पाएंगे, टेक्निकल राउंड नहीं क्लियर कर पाएंगे। थ्योरी पढ़ के टेक्निकल राउंड क्लियर नहीं होता है, ठीक है। जिस बच्चे ने छोटा मोटा भी प्रोजेक्ट बनाया है, प्रोजेक्ट तो उसको पता है कि सिंटैक्स ये होता है, इसको पता है कि कंपाइल ऐसे होता है, इसको पता है कि ये मेरा टेम्पलेट इस्तेमाल किया जाता है, इसको पता है कि भाई ये लाइब्रेरी का इस्तेमाल, ये जिसे पता है वही कर पाएगा। आप थ्योरी पढ़ के नहीं कर सकते क्योंकि ये पूरा प्रैक्टिकल चीज़ होता है कोडिंग वाला पार्ट, ठीक है। तो मेरा यही कहना होगा कि आप इसमें कूदिए और काम करना स्टार्ट कीजिए। चीज़ों पे आपको यहाँ पे गाइड किया जाएगा, रिजल्ट ओरिएंटेड हम लोग काम करेंगे यहाँ पे और एक एक करके यहाँ पे आगे लेके बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पूरी प्लानिंग होगी।
आप फेज वाइज प्लानिंग करो, ठीक है, फेज वाइज प्लानिंग करो, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फेज़ वन में भी बहुत सारा कोडिंग के बारे में समझ लोगे, आपको इतना समय देगा कि फेज़ टू लग ही जाएगा कि कैसा एग्जाम जा रहा है, तो फेज़ टू में कोडिंग ही करना, छः छः घंटा सात सात घंटा कोडिंग करना, क्या दिक्कत है। अगर कोडिंग का आप रूट पकड़ लिए हो ना, कोई भी लैंग्वेज आएगा आप इंप्लीमेंट कर लोगे, ये आपको भी पता होगा, मैं एक्स्ट्रा नहीं बोल रहा हूँ कि अगर आपको रूट पता हो गया कि नहीं ये लॉजिक लगाया जा सकता है, लॉजिक किसी भी लैंग्वेज में लगा लेंगे, बस सिंटैक्स मेरे को पता होना चाहिए। This is the way to crack the SEBI grade A IT officer. तो प्लानिंग कीजिए और काम कीजिए, that is a good for us, ठीक है। सर आपके साइड से क्या रहेगा गाइज, मैं आपको बताता हूँ, we are announcing the batches. हम लोग ऑलरेडी बैच अनाउंस कर चुके हैं। ये हमारा IT officer का फाउंडेशन बैच है जो आया है SEBI grade achiever club के थ्रू, ये ना सब है, इसमें मेरा फेज़ वन भी है और फेज़ टू, ये दोनों सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिलेगी, ठीक है। तो आप इसमें इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। ये सिर्फ अगर SEBI ग्रेड है और ये बैच हम लोग फिफ्टीन से लाइव कर रहे हैं, ठीक है। जो जनरल स्ट्रीम वाले हैं उनका बैच उनतीस मार्च को ही लाइव हो रहा है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता देता हूँ। तो आप अगर इस बैच में इनरोल कर सक करना चाहते हैं, इनरोल कर लीजिए। किसी भी बैच में इनरोल कर रहे होंगे तो वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करके आप इस बैच में इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप आज ही इनरोल कर रहे हैं, अगले एक से दो दिनों में इनरोल कर रहे हैं, तो मेरा एक कॉल होगा कि आप बैंक महापैक प्लस या फिर रेगुलेटरी बॉडी महापैक पे इनरोल कर सकते हैं। कॉल आपका होगा, आपको ये मैं नहीं कह सकता। रेगुलेटरी बॉडी महापैक पे आप इनरोल कर रहे हो। सर ऐसा क्यों है कि आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? ऐसा इसलिए बोल रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों कि ये जो कोर्स है इसके अंदर है, इसके अलावे IBPS का कोई भी वैकेंसी, कोई भी नया वैकेंसी आएगा आ, वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक SEBI IT officer की बैच है और ये वाला बैच इसके अंदर इंक्लूड है, तो आप यहाँ पे जुड़ सकते हैं। अब मैं वाईटी पे भी कराऊंगा, वाईटी पे पाँच बजे मैं सेशन लेके आऊँगा, ठीक है। अभी चूंकि फॉर्म फिलअप का स्टार्ट नहीं हुआ इसीलिए शेड्यूल हम लोगों ने बना चुका है, शाम में आपको पाँच बजे वाईटी पे सेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप ऐसा जुड़ सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ क्यों ऐसा ऑफर जा रहा है, क्योंकि अभी मंथ एंड पे हम लोग सेल दे रहे हैं कोई भी महापैक पे। जैसे मैंने आपको बताया कि आपके लिए या तो महा, बैंक महापैक प्लस अच्छा होगा या तो रेगुलेटरी बॉडी महापैक अच्छा होगा, ठीक है। किसी भी कोर्स में अगर आज अगले दो तीन दिन तक आप इनरोल करते हैं और वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपको एट्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, साथ ही साथ आपको डबल वैलिडिटी भी आपको मिलेगा, ठीक है। ये आपका तरीका, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दिया गया, आप वहां से एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। आप एक बार यहाँ पे इनरोल कर लेते हो अगर बैंक महापैक प्लस में, तो आपका क्या होगा कि आने वाले एक सालों के दो टू एक्स वैलिडिटी अगर आप छह महीना का लेते हो छह महीना एक्स्ट्रा मिलेगा, बारह महीना लेते हो तो बारह महीना एक्स्ट्रा। तो अगले इतने समय तक जो भी कोर्स हम लेके आएंगे सब इसके अंदर मिलेगा। अभी SEBI का है, इन केस अभी मैं नोटिफिकेशन देख रहा था कि कोई और वैकेंसी है, जैसे पिछले बार एनआईसीएल की वैकेंसी आई थी उसकी भी मैं बैच लाऊंगा, तो IBPS का बैच है, तो ये अलग अलग आपको करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। या SEBI का भी कोई और प्रैक्टिस पे काम करूंगा तो अलग काम नहीं करना पड़ेगा, आप उसको चीज़ें आसानी से उसके अंदर आपको मिल जाएगी।
तो ये मेरा इनिशिएटिव है आपके लिए, आप इस तरह से प्रिपेयर करें, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। वाईटी पे मैं शाम पाँच बजे जुड़ूंगा आपके साथ, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वाले वीडियो में। कैसा लगा, किसी तरह की क्वेरीज होगा, how can enrol install that, आप ये मुझे कमेंट बॉक्स पे जवाब। हाँ, एक तरीका मैं बताता हूँ कि कैसे आप इनरोल कर सकते हैं। आपको करना कुछ है इस प्रकार से, आप हमारे वेब पे चले जाएंगे। वेब पे जब जाएंगे आपको ये आपको दिख रहा है Adda247 ऐप का लिंक हम लोगों ने दे रखा है। आप यहाँ पे आ रहे होंगे, आप रेगुलेटरी बॉडीज़ के कॉलम में जाइएगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका ये SEBI के अंदर है, और SEBI के अंदर आपका SEBI grade A IT officer ये वाला बैच है, ठीक है। ये सिंगल बैच है तीन हज़ार का, और बैंक महा प्लस है वो आपका पाँच से छः हज़ार का है, ठीक है। बाय नाउ पे करेंगे, बाय नाउ पे जैसे जाएंगे तो आपको वाई सेवन जीरो सिक्स पे काम करना होगा, ठीक है, और फिर आपका टू सेवन नाइन नाइन पे आपको सिर्फ SEBI का बैच है वो सत्ताईस सौ रुपये मिल जाएगा, और आपको साढ़े पाँच हज़ार में बैंक महापैक प्लस और साढ़े चार हज़ार में आपको लगभग रेगुलेटरी बॉडी महापैक मिल जाएगा। ये है इसके बारे में। तो just go with this batch, आप वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करके इनरोल करेंगे, आपको फायदा मिलेगा, ठीक है। प्रैक्टिस के आजकल तो बहुत सारा ऑनलाइन पोर्टल मिल चुका है कोडिंग करने के लिए, ठीक है, मैं नाम नहीं लूँगा यहाँ पे, लेकिन ऑलरेडी पोर्टल मिल चुका है, या आप कंपाइलर इंस्टॉल कर लो ना, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। कंपाइलर इंस्टॉल कर लो, वो ज़्यादा सही है, ठीक है। तो दैट्स ऑल, अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वाले वीडियो में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।